देखो, आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में कॉन्ग्रेंट फिगर्स और सिमिलर फिगर्स पढ़ी हैं। कॉन्ग्रेंट फिगर्स क्या होती हैं? दो फिगर्स जो कॉन्ग्रेंट्स कब होती हैं? जब उनकी जो शेप है और साइज है दोनों सेम होते हैं, ठीक है। मतलब जो साइज है वो दूसरा साइज भी दूसरी फिगर का बिल्कुल सेम होगा और दोनों की शेप भी सेम होगी। अगर कोई रेक्टेंगल की फॉर्म में हो तो रेक्टेंगल की फॉर्म में दूसरा भी फिगर होगा, अगर कोई ट्रायंगल की फॉर्म में है तो दूसरा भी ट्रायंगल की फॉर्म में होगा। सिमिलर फिगर्स क्या होती हैं? Two figures having same shape, जिनकी शेप तो सेम होती है लेकिन उनका साइज सेम नहीं होता। जैसे एक ट्रायंगल ये है और एक छोटा ट्रायंगल है, शेप तो सेम है लेकिन जो साइज है वो डिफरेंट है। कहने के लिए ये दोनों सिमिलर हैं। और कॉन्ग्रेंट में दोनों एक्यूरेट होंगी, जितने साइज का ये है उतने ही साइज का ये होगा। अब देखिए आपके पास एक्सरसाइज 6.1 है जो कि आप लोग खुद करोगे, सिर्फ ब्लैंक्स लिखने हैं और कुछ नहीं है इसमें, सिमिलर फिगर्स के बारे में ही बोला गया है। और सेकंड क्वेश्चन में दो डिफरेंट एग्जाम्पल्स देने हैं सिमिलर फिगर्स के और नॉन सिमिलर फिगर्स के। कोई भी एग्जाम्पल्स आप डायग्राम बना के विद नेम लिख सकते हो। जैसे, और थर्ड में क्या करना है, state whether the following quadrilaterals are similar और नॉट। ये बताना है कि ये दोनों क्वाड्रिलेटरल सिमिलर हैं या नहीं। मैंने आपको सिमिलर में बताया था कि से, सेम शेप होती है और साइज डिफरेंट होता है। तो लेकिन यहाँ पर जो आ, क्या कहते हैं आपके पास फिगर है, एक स्क्वायर है, दूसरा भी स्क्वायर की फॉर्म में बोल सकते हो, लेकिन ये पैरेललोग्राम की शेप में है, ठीक है। तो आप ये बता सकते हो कि कौन सा सिमिलर है और कौन सा सिमिलर नहीं है। एक्सरसाइज 6.1 और चैप्टर 6 यहीं से स्टार्ट हो रहा है, इसमें और कुछ नहीं करना है, ब्लैंक्स और ये तीनों क्वेश्चंस आपने करने हैं। उसके बाद आता है आपका सिमिलैरिटी ऑफ Triangles. मैंने आपको ये बता दिया कि टू ट्रायंगल सिमिलर कब होते हैं, जब उनके एंगल्स जो हैं वो इक्वल होते हैं और उनकी जो साइड्स हैं उनका रेशियो सेम होता है, ठीक है। रेशियो का मतलब होता है अपॉन में, ठीक। अब आपके पास इसकी पहली थ्योरम है theorem 6.1, that is B.P.T theorem और called Thales theorem. Theorem 6.1 basic proportionality theorem, that is B.P.T और थेल्स थ्योरम। एग्जाम में चाहे या चाहे ये इस नेम से आए चाहे ये थेल्स नेम से आए, दोनों नेम से आए, आपको थ्योरम यही करनी है। और अगर विदाउट नेम आती है तब आपको स्टेटमेंट याद होना चाहिए। अब देखो स्टेटमेंट से पहले आप थ्योरम समझो। If a line is drawn parallel to one side of triangle, देखो क्या गिवन है आपको, एक ट्राइंगल। उन्होंने बोला एक लाइन किसी एक साइड से, ये एक साइड है, इसमें एक ये पॉइंट है, इस पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर ट्राइंगल की दूसरी साइड्स पर ये लाइन इस लाइन के पैरेलल है।
Divide two sides in distinct points. Distinct points मतलब ये दोनों points. The other two sides are divide in the same ratio. ये प्रूफ करना है कि क्या ये दोनों साइड जो है इनका रेशियो सेम है। रेशियो क्या होता है मैंने बताया अभी, AD upon DB equal to AE upon EC। ये आपको प्रूफ करना है। अगर आपको स्टेटमेंट समझ आ गया तो फिगर बड़े आसानी से बन जाएगी, बट अगर आपको स्टेटमेंट समझ नहीं आया तो आप फिगर आसानी से समझ नहीं सकते हो। देखो इसमें क्या बोलना है, उन्होंने क्या बोला, एक ट्राइंगल बनाया आपने, दो डिस्टिंक्ट पॉइंट से एक लाइन जो है ट्राइंगल की एक लाइन के पैरेलल बनाई, ठीक है। इतना आपको गिवन क्या है, सिर्फ एक ट्राइंगल एबीसी जिसमें डीई जो है वो पैरेलल है बीसी के, सिर्फ इतना गिवन था। ये जो बाकी हमने ड्रॉ किया है ये हमने कंस्ट्रक्शन की है। अभी प्रूफ क्या करना है कि जो, अ, ये दो पॉइंट से रेशियो है ये दोनों इक्वल हैं, यानी A D upon D B equal to A E upon E C, ये आपको प्रूव करना है। अब कंस्ट्रक्शन के लिए आपने क्या किया, join BE and D C, ये ज्वाइन कर दिए और ई एन जो है वो इस लाइन के परपेंडिकुलर बनाया, ठीक है, और डी एम जो है वो इस लाइन के परपेंडिकुलर खुद ड्रॉ किया है आपने। This is called perpendicular sign. अब प्रूफ देखो, we know that area of triangle, आप लोगों ने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है, एरिया ऑफ ट्राइंगल का फॉर्मूला होता है half into base into height, ठीक है, half into base into height. इसमें आपने ये लगाना है फॉर्मूला। तो इसी ट्राइंगल का एरिया एक बार इस साइड वाले, अ, परपेंडिकुलर को लेकर के करोगे और एक बार इस साइड को। तो देखो ये जो ट्राइंगल है दोनों में कॉमन है। हमने area of triangle A D E निकाला, परपेंडिकुलर कौन सा है ई एन और बेस कौन सा है A D, half into base into height. ये फर्स्ट इक्वेशन होगी। अब ठीक इसी के नीचे एक ये ट्राइंगल है बी डी ई, ठीक है। अब इसका एरिया अगर हम निकालेंगे तो इसका एरिया क्या होगा, हाफ इंटू बेस क्या है आपका डीबी, और परपेंडिकुलर अगर आपके पास कोई भी ट्राइंगल इस तरीके से बना है तो आप इसका जो परपेंडिकुलर है ऐसे ही बनाते हो एक्सटेंड करके, तो परपेंडिकुलर तो यही रहेगा लेकिन बेस क्या हो जाएगा डीबी। तो यहाँ पर हाफ इंटू डीबी परपेंडिकुलर क्या हो जाएगा ई एन। अभी आप इसी साइड ले रहे हो, ये हो गई इक्वेशन सेकंड। अब क्या करोगे, फर्स्ट और सेकंड को डिवाइड कर दोगे, यानी area upon this upon this equal to half, ये पूरी इक्वेशन, फिर हाफ ये पूरी इक्वेशन, ये कैंसिल हो गए, ये भी कैंसिल हो गए, क्या आ गया AD upon DB, called third equation. अब देखो सिमिलरली ये हमने डिवाइड क्यों किया, क्योंकि हमें क्वेश्चन में रेशियो चाहिए और रेशियो हमारा आ गया है। अब सिमिलरली हम इस साइड को लिख सकते हैं, हमें शो करने की जरूरत नहीं है। Area of triangle A D E किसके इक्वल होगा, जब ये वाला परपेंडिकुलर लेंगे और ये वाला बेस लेंगे, तो हाफ परपेंडिकुलर क्या हो गया डीएम, बेस क्या हो गया एई, हाफ डीएम और एई के साथ इसकी मल्टीप्लीकेशन होगी। अब ठीक इसी के नीचे वाला ट्रायंगल कौन सा है? डीईसी। डीईसी में जो बेस है वो हो गया ईसी और परपेंडिकुलर यही रहेगा डीएम। डीईसी में half into EC into DM, DM से डीएम कैंसिल, हाफ से हाफ कैंसिल, तो ये पूरी टर्म किसके इक्वल आ गई? एई अपॉन ईसी के। इक्वेशन नंबर फोर। अब देखो ये जो एक ट्रेपीजियम है, ये पूरा एक ट्रेपीजियम है जिसमें दो ट्राइंगल हैं, डी बी सी और दूसरा है ई बी सी या डी ई सी, ठीक है, ये दोनों बोलोगे तो दोनों का जो बेस है वो सेम है, ये वाला डी ई, इधर भी डी ई आ रहा है और इस ट्राइंगल में भी डी ई आ रहा है, और दोनों पैरेलल लाइन के बीच में। और नाइन्थ क्लास में आपने एक थ्योरम पढ़ी थी कि कोई भी ट्रेपीजियम के बीच में दो ट्राइंगल जब सेम बेस पे होते हैं और दो परपेंडिकुलर लाइन के बीच में होते हैं तो उनका एरिया क्या होता है? इक्वल होता है। तो यहाँ पर किसका एरिया इक्वल होगा? डी बी ई का और डी ई सी का, ठीक है। डी बी ई और डी ई सी दोनों का एरिया क्या हो गया? इक्वल। देखो ऊपर वाले दोनों इक्वल है लेकिन नीचे वाले इक्वल करने जरूरी हैं, तो इनका एरिया ऑलरेडी इक्वल है क्योंकि both are on same base. Base कौन सा है? डी ई, और दो पैरेलल लाइन कौन सी है? D E parallel to B C. तो इसी तरीके से ये स्टेटमेंट लिखोगे फ्रॉम थर्ड, फोर्थ और ये क्वेश्चन फिफ्थ, तीनों क्या, दोनों क्या हो गए? इक्वल हो गए। इसकी वैल्यू क्या आई थी? एडी अपॉन डीबी, और इसकी वैल्यू क्या आई? एई अपॉन ईसी। तो यही आपको प्रूफ करना था, हेंस प्रूफ। अब आप आज यही करोगे, कल मैं इसकी कन्वर्स ऑफ B.P.T आपको समझाऊंगी।